अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अप्टे चानें अधरनिय अध्यश्मवदय यह सदन का सवभाग्य है कि आप दूसरी बाद इस आशन कर विराजमान हो रहे हैं आपको और इस पूरे सदन को मेरी तरब से मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ अध्यने अध्यक जी मेरी तरब से आपको शुपामना हैं लेकिन इस पूरे सदन की तरब से भी आपको अनेक अनेक शुप कामना हैं अम्रत काल के इस महत्वप्रू कालखंड में दूसरी बाद इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दाईत आपको मिला है और आपका पांच वर्ष का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का पांच साल का अनुभव हम सब का विश्वास है कि आप आने वाले पांच साल हम सब का मारदर्शन भी करेंगे और देश के आशा आपके छाय पूर्ण करने के लिए यह सदन अपना दाईत को निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमी कराएगी अधेने दिग जी हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि बिनम्रव और व्यहवार कुशल जटी सफल सहरज रित्र होता है और आपको तो उसके साथ साथ एक मिठी मिठी मुष्कान भी मिली हुई है आपके चहरे को ये मिठी मिठी मुष्कान पूरे सदन को भी प्रसंद रखती है मुझे विश्वास है आप हर कदम पर नए प्रतिमान नए किर्थिमान गड़ते आये हैं अठारवी लोगसभा में स्पीकर का कायरभार गुस्त्रिवार सभालना ये अपने आप में बया नया रिकॉर्ड मनते हम देख रहे हैं स्री राम स्री बलराम जाखर जी वो पहले ऐसे अध्यक्ष देज जिन्होंने पांच साल कायरकाल पूरा करके फिर दुबारा उनको स्पीकर बनने का आउसर मिला था उसके बाद आप हैं जिन्हें पांच साल पूर्ण करने के बाद दुबारा इस पत्वर आसिर होने का आउसर मिला गत बीच साल का ये कैसा कालखन रहा है कि ज्यादा तर स्पीकर या तो उसके बाद चुनाव नहीं लड़े हैं या तो जीत करके नहीं आये हैं आप समझ सकते हैं कि स्पीकर का काम कितना कथीन है कि उसके लिए दुबारा जीतना मुश्किल हो जाता है लेकिन आप जीत करके आये हैं इसके लिए एक नया इत्याहत आपने कड़ा आदरिनिया जग जी इस सदन में ज्यादा तर हमारे सभी माननिय सांसत आप से परिचित है आपके जीवन से भी परिचित है और पिछली बार मैंने इस सदन में आपके समझ में काफी कुछ बातें रखी भी थी और मैं आज उसको दोहराना नहीं चाहता हूँ लेकिन मैं एक सांसत के रूप में और हम सभी सांसत के रूप में आप जिस प्रकार से एक सांसत के नात्य काम करते हैं ये भी जानने योग्य हैं और बहुत कुछ सीखने योग्य हैं कि बुझे भी स्वास है कि आपकी कारशाय लिए आपने अपने कारक्षेत्र में सौसद ये विए श्यश्यत्र में को स्वस्तमां और स्वस्त सीशू एक कमिट्मेंट के साथ जो अभ्यान चलाया है और सूपोशित मा इस अभ्यान को आपने जिस प्रकार से अपने छेत्र में प्राथ्मित्ता दे करके खुद को इन्वाल करके किया है वो वाकई प्रेरक है आपने कोटा के ग्रामिट छेत्रों में होस्पिटल और विल्स ये भी एक मानव सेवा का उत्तम काम जो राजनिती कामों के सिवाय करें वाले कामों में आपने खुदा है वो भी अपने आप में गाउं गाउं लोगों को स्वात्त सेवाय पहुचाने में मदद कर रहा है आप नियमित्रुप से गरीबों को कपड़े कंबल मौसम के नुजार चाता की जरोते चाता जूते ऐसी अनेक सुविधाय समाज के आखरी तपके के जो लोग है उनको खोज-कूर्टिज के पहुचाते हैं खेलों में प्रोच्छान देना आपके खेत्र के युवकों में या अपने एक प्राथफिक्ता के रूप से काम उठाया है आपके पिछले कारकाल में सत्रहभी लोग सभा में मैं कहता हूं कि संसद्य इतिहास का वो स्वानिम कालखन रहा है आपके अधिक्स्ता में संसद्य में जो इतिहासिक निर्णे हुए है आपके अधिक्स्ता में सदन के मादम से जो सुधार हुए है यह अपने आप में एक सदन की भी और आपकी भी विरासत है और भविश में सत्तरवी लोगसभा के समन्द में जब विश्टेशन होंगे उसके विश्य में लिखा जाएगा तो भारत के भविश को नई दिशा देने में आपके अधिक्स्ता वाली सत्तरवी लोगसभा की बहुत बड़ी भुमिका रही है आदर्न यद्यक जी सत्तरवी लोगसभा में नारी शक्ति मंदन अधिनियम 2023 जम्मू कश्विक पुनरगठन विदेयक भारतिय न्याय सहिता भारतिय साच्छभिर भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिता सामाजिक सुरक्षा सहिता डिजिटल परस्टनल डेटा प्रोटेक्षन विल मुस्लिम महला विभा अधिकार सुरक्षन विदेयक ट्रांस जेंडर परसंस प्रोटेक्षन अब राइट बिल कन्यूमर प्रोटेक्षन विल डारेक्ट टैक्स विवाद से विश्वास विधेग सामाजिक आर्थिक और राष्ट्य महत्पक है ऐसे कितने ही महत्वपुन एत्यासिक कानू 17 लोग सभा में आपकी अध्यक्स्ता के अंदर इस सदन्य पारित किये हैं और देश के लिए एक मजबूत नीव बनाई है जो कारिया आजहादी के सत्तर साल में नहीं होएं आपकी अध्यक्स्ता में इस सदन्य इसको करके दिखाया सांसद होने भी आपके हर सुझाव को सर आंखों पे चड़ाया किसी को उपर बैटने के लिए कहा तो वह बहाँ जाकर बैठा किसी को दूसरी जगा भी जाकर बैठने के लाए तो वह थी बैठा लेकिन देश के काम को किसी ने रुकने नहीं दिया लेकिन आपने इस यह फैसले की है उसका परणाव है कि हम उस कठीन कालफंग में भी कार्य कर पाएं और एक खुशी की बात है कि कोरोना काल में सदन ने 170 परसंट प्रोड़क्टिविटी यह अपने आपने दुनिया के लिए बहुत बड़ी ख़बर है तो आपको इस वीडियो कैसा लगा कमेंट वक्स में दरूर लिखिए इस वीडियो को लाइक की जिए सब्सक्राइब परना ना भूलिया आपके चैनल एफसी और जैड को तो मिलते हैं अगली वीडियो में चैहें